समस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर अंकुर बंसेल जनरल लेजर ट्रॉमा यह लेपरिस्कोपिक सर्जन और मैं आग्रा में है ऐसा मल्टी सुपर स्पेशलिटी आस्पेशलिटी आज हम दोस्तों बात करेंगे जो हमारी पैनिस होती है उसकी जो स्किन से इलेटेड है जो खाल होती है इसको फोर्ट स्केन या प्रिप्यूस कहते है उसके बारे में आपको जानगा रही दूँगा एक बहुत कॉमन बिमार इसनला बहुत च्छोटा सा झाल हो जाता या क्मप्रिटली बढ़ शाती है इसके को सारे कारण है टौ सब्सक्तों में जरन जाया प्यूसरा हो सकती है अपनियाब भी हो सकती है दैरेक पॉसक्टि बहुत क्मक्रीत होतीज़ों शकर आप 45 जाता है रस्ता तो यह phimosis की बिमारी कहते हैं इसको, phimosis के जो treatment है basically, phimosis का treatment surgical है, इसकी कोई दबाई नहीं आती, phimosis के अंदर हमें क्या करना होता है, वो जो skin, poor skin आगे चुपक गई है, उसके दो तरीके के treatment होते हैं, एक होता है dorsal slit, जिसमें हम छोटा सा उसको खोल देते हैं, और प्रिप या को करते रहें, जिससे भी दुवारा बंद रहा हो, इसका जो permanent illness है, वो उसे कहते है circumcision, circumcision जो आपने हिंदी में सुना हुआ, जो खतना कहते हैं, इसके अंदर जो खाल बंद हो गई है, हम उसको काट देते हैं, और काट के नीचे, ग्लांस के नीचे, उसको लगा देते ह हैं, अगर आपने देखा हो तो, तो इसके अंदर basically जो circumcision है, circumcision के भी आप कई प्रकार हो गए, एक तो normal circumcision होता है, जो हम हाथ से करते हैं, इसमें हम skin को खोलते हैं, फिर काटते हैं, और काटते नीचे लगा देते हैं, दूसरा तरीका आजकल जो नया आगया है, वो आगया आजका latest technique है, और यह बहुत ही कार्या रहता है, इसमें कोई चीर अटाका नहीं लगता, कोई stitches नहीं आते हैं, सीधा हमने refuse की ऊपर, हमने stapler को लगाया, उसके अंदर rings होती है, और वो ring fire करते हैं, stapler को rings अपने आपी काट के force के को लीचे लगा देती है, यह मुश्किल से 15- दस मिट का procedure है, patient walking आता है, walking ही अपने घर पे चला जाता है, इसकी एक और surgery जो latest चल रही है, आजका जो promote होती है, वो laser surgery है, laser से हम circumcision कर सकते हैं, इसके अंदर फायदा यह है, painless surgery है, इसमें कोई cut नहीं लगता, और इसमें कोई bleeding नहीं होती है, और patient same day अपने घर चला जाता ह अब क्या होता है, अब यह phimosis की जो बिमारी है, जिसमें foreskin पूरी बंद है, push patients को बिमारी होती है, fenlum की, fenlum होता है, हमारे fenlum जो होता है, हमारे penis के नीचे, एक skin foreskin attached रहे जाती है, तो जब हम penis को खोलते हैं, जब foreskin को पीछे glass में करते हैं, तो उपर की skin तो खिसक जाती है, और उनकी main complaint यह होती है, कि हम जब intercourse करते हैं, यहां sex करते हैं, तो हमें,quito un irony होती है, गोढ़ी penis कुलती है जब हम severe pain होता है, वो पूरी नहीं कुलती, मतलब partially खुलती है, पूरी नहीं कुलती है, फाइमosis में तो पूरी नहीं खुलती है, इसमें partially खुलती है, पर नीच या Frenol Thanks Frend Knee करते हैं उसमें हम पूरे स्किन को नहीं करते इसमें जो नीचे का पॉर्शन Прहुंग का जिससे उसको हम भड़ा करके उसको हम लाजर ने सरे वाथ से खोल देते इसको कहते तो आजकल आं और फरीमोन सिस और फेनलम की Sher हैं ये बहुत जा रहा है, ड्रश के बाद को रहा है कि फेसे राफ सेंसे बहुत के जाता है, बाईठीक के बाद भोड़ वे होटी में होता है एक आप यह होता है पेराफाइमोसिस का कि हम इसके अंदर इसको पंक्चर करके उसके पतला करते हैं और उसके अंदर जेली लगाके उसको दुबारा से फोर्सकिन को रेटाइप कर देते हैं तो नॉर्मल हो जाती है तो मैंने आज आपसे डिसकुस किया सर्जिकल बिमारियां जो यह अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम है अगर आपको जो स्केन है बंद है तो आप डॉक्टर संपर्क करें और जेड़ेसार स्टेफलर से या नर्मल तरीके से अपना ऑप्रेशन करा है और अगर आपको यह डिफरेंशियेट करना बहुत जरूरी है कि आपको फ्रेंडलम की प्रॉब्लम है अपको ऐसा नहीं है कि आप फ्रेंडलम की प्रॉब्लम के लिए पाइमोसेस वाला इलाज सरक्मसियन कराने जरूर्ण नहीं है चोटे से मात चोटे से एलाज से ठीक हो सकता तो यह जरूर देखें और मैं यह कहूंगा अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम ह जरूर संपाथ करें, तर दन्ने वादें.